राची के मुरहबादी मैदान में पिछले 28 दिसंबर से लगा राश्टिय खादी एवं सरस मेला का आज समापन हो गया यानि रविवार को समापन हो गया राजपाल रमेश बैस इस समापन समारो के मुख्य अतिती थे आज अन्तिम दिन मुख्यमंत्री की पत्नी कलपना सोरेन भी मेला घूम ने आई और उन्होंने चर्खा में खासा दिलचस्पी देखाई इसके अलाबे उन्होंने कुछ खरिदारी भी की है मापन समारो को समबोधित करते हुए राजपाल रमेश बैस ने कहा कि खादी आत्म निर्भर भारत के निर्मान में सहयोग दे सकती है माफसा में खादी आधारिक बापो के सिद्धान तेओ वो देश्य के नुदूद सुरुजगार उन्होंसो और लंबन तका घ्रामणी मेलाओं की आतिक ससकती करन जलबती है या माफसा गेजबर के गुलकरों, कारीगरों तेओं हस्त सिल्भियों के उत्पात को मंच प्रदान करता है इस माफसा से उन्होंस ने गुडामी की जंजिरों को तोड़कर आजाब भारत की नियु रखी आज विक्सित भारत और आत्म निर्वर भारत के सपने को पूरा करने के लिए खादी का एक एक डागा प्रेडर स्रोथ बन सकता है और आत्म निर्वर भारत के सपनों को सकार कर सकता है खादी केवल वस्त्र या एक उत्पाद नहीं है बन की एक विजार है जिसे रास्ट पिता मात्मा कांदी ने दिया है इसमें कुटी उद्यवत की जरिये स्वाड़ंबन और रुजगार खड़ा करने का बड़ा उद्यश्य समाईत है खादी के जरिये ग्रामिन शेत्र में रहने वाले अधिक से अधिक लोगों को स्वाव लंदी बनाएं जा सकता है इसके लिए खादी ग्रामिन विकाति वाद को समन्मा इस्थापित कर इस दिशा में काड़े करना होगा आजिपाल ने महात्बा गांधी पर आधारित प्रदर्शनी को भी बहुत गौर से देखा इस प्रदर्शनी में बापू की पुरानी तस्वीरें काफी संख्या में थी